अभिषेक के हाथों में नहीं दिखी अंगूठी, वायरल हुई बिना अंगूठी के तस्वीर, लगने लगी तरह तरह की अटकलें। क्या Aishwarya हो रही अभिषेक से अलग? Aishwarya Rai और अभिषेक बच्चन के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। दोनों की अनबन की खबरें काफी समय से आ रही हैं। जहां Aishwarya Rai ने अपनी बर्थडे से लेकर करवा चौथ तक अपनी बेटी आराध्या के साथ मनाया, तो वहीं दिवाली भी उन्होंने अकेले सेलिब्रेट की थी। इस बात को हवा Aishwarya Rai के पोस्ट ने दे दी। एक्ट्रेस ने एक पोस्ट शेयर किया है जिससे अब माना जा रहा है कि दोनों कपल अलग होने वाले हैं। अटकलों को तब बल मिला जब Aishwarya को अकेले बॉलीवुड कार्यक्रमों में जाते देखा गया, जबकि अभिषेक, नीता और मुकेश अंबानी के फंक्शन, एनएमएसीसी समारोह और बाकी दिवाली पार्टियों से गायब नजर आए थे। एक समय बॉलीवुड में पसंदीदा रहे इस जोड़े की काफी समय से एक साथ तस्वीर नहीं ली गई है, जिससे उनकी शादी पर भी सवाल उठने लगे हैं। Aishwarya का अपनी बेटी के साथ अकेले जन्मदिन मनाने से अफवाहों को और हवा मिल गई। अफवाहों को बल तब और मिला जब Aishwarya ने एक पोस्ट किया। तो ऐश का ये था पोस्ट। Aishwarya Rai बच्चन ने अपने इंस्टाग्राम पर अपने दिवंगत पिता कृष्णराज राय को उनकी जयंती पर याद कर एक तस्वीरों की सीरीज पोस्ट की थी। ऐश ने अपनी बेटी आराध्या और अपने पिता की एक साथ तस्वीर शेयर की। उन्होंने अपने पिता के साथ अपनी भी तस्वीर शेयर की और एक और फोटो में वो अपनी मां और बेटी के संग नजर आ रही हैं, जबकि बैकग्राउंड में उनके पिता की फोटो दीवार पर टंगी हुई है। लेकिन जिस बात ने सभी का ध्यान खींचा वो ये थी कि ऐश ने अभिषेक के साथ एक भी तस्वीर शेयर नहीं की। Aishwarya ने पोस्ट शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा, आपको हमेशा प्यार करती हूँ, सबसे प्यारे प्यारे डैडी अज्जा, सबसे प्यारे दयालु, देखभाल करने वाला, मजबूत, उदार और नेक, आपके जैसा कोई नहीं, कभी नहीं। जन्मदिन की शुभकामनाएं, स्मरण में प्रार्थना, हमें आपकी बड़ी याद आती है। इसके बाद एक और तस्वीर वायरल हुई जिसमें अभिषेक बच्चन अकेले एक कार्यक्रम में नजर आ रहे हैं और वहां पर वो किसी स्पीच को देते हुए उनके हाथ में वो रिंग नजर नहीं आ रही है जिस रिंग को लोग देखना चाह रहे थे। इस अंगूठी के अभिषेक बच्चन की उंगली से गायब होने के बाद इसको लेकर और ज्यादा बवाल होने लगा। अटकलों का बाजार लगातार गर्म होता जा रहा है। इसके बाद एक और ट्वीट सामने आया जिसने अटकलों का बाजार गर्म कर दिया। Aishwarya Rai अभिषेक बच्चन के बीच अलगाव की अफवाहें वापस उठने लगी और अब चर्चा को और बढ़ाते हुए विवादास्पद फिल्म समीक्षक उमैर संधू ने हाल ही में सेपरेशन के बारे में ट्वीट किया, जिसमें दावा किया गया कि अभिषेक बच्चन और Aishwarya Rai ने आधिकारिक तौर पर तलाक ले लिया है। ये ट्वीट ट्विटर पर वायरल हो गया है और इसे नेटिजन्स की व्यापक आलोचना का भी सामना करना पड़ रहा है। साथ ही ये सोचने वाली बात है कि उमैर के ट्वीट को गंभीरता से लिया जाना चाहिए या नहीं, क्योंकि फिल्म समीक्षक पर पहले मशहूर हस्तियों के बारे में झूठी अफवाहें फैलाने का आरोप लगाया गया है।
अफवाहें यहीं खत्म नहीं हुई। इससे पहले भी डिजाइनर मनीष मल्होत्रा की दिवाली पार्टी में ऐश्वर्या अकेले दिखाई दी। ये पहला मौका है जब ऐश्वर्या किसी पार्टी में अपनी बेटी आराध्या के बिना नजर आई। फैंस इस बात को नोटिस कर रहे हैं और इसको लेकर कमेंट्स भी कर रहे हैं। मनीष मल्होत्रा की पार्टी में ऐश्वर्या अकेले पहुंची थी। इस पार्टी में सलमान खान की भी एंट्री हुई। भाईजान काफी स्टाइलिश अंदाज में दिखे और ऐश्वर्या के साथ सलमान खान के नाम को जोड़ा जाने लगा। लेकिन इन दोनों की अलग होने की खबरों पर ऐश्वर्या और अभिषेक की तरफ से किसी भी तरह की कोई पुष्टि नहीं की गई है। बच्चन फैमिली की तरफ से भी इन अफवाहों पर कोई भी मुहर नहीं लगाई गई है।